खबरों की दुनिया से जुड़े रहने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। अगर आप भी देना चाहते हैं कोई खबर या जानकारी तो इन नंबरों पर करें संपर्क। चीन पावर क्राइसिस से देश की विशाल अर्थव्यवस्था के धीमा होने और वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला पर दबाव बढ़ने का खतरा है। दुनिया भर में कार और स्मार्टफोन समेत बहुत से इलेक्ट्रॉनिक गैजेट के उत्पादन पर असर पड़ सकता है। चीन में बिजली आपूर्ति का संकट गहरा गया है। इस वजह से घरों की बिजली काटी जा रही है और फैक्ट्री को उत्पादन कटौती के लिए मजबूर होना पड़ रहा है। भारत में कार, टीवी, मोबाइल और अन्य स्मार्ट गैजेट खरीदने वाले ग्राहकों को इस वजह से परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। चीन में बिजली के इस संकट की वजह से दुनिया भर में कार और स्मार्टफोन समेत बहुत से इलेक्ट्रॉनिक गैजेट के उत्पादन पर असर पड़ सकता है। चीन के औद्योगिक क्षेत्रों में कंपनियों को बिजली की मांग को कम करने के लिए ऊर्जा खपत सीमित करने के लिए कहा गया है। चीन की सरकारी मीडिया की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि कुछ घरों में बिजली आपूर्ति में कटौती की गई है, जिससे कुछ लोग लिफ्ट में फंस गए हैं। चीन की सभी ताकतवर इकोनॉमिक प्लानिंग एजेंसी देश के बिजली संकट को दूर करने में जुट गई हैं। बुधवार को चीन की सभी ताकतवर एजेंसियों ने अपने नागरिकों और कारोबारियों को भरोसा दिया है कि वे बिजली संकट से निपटने की हर संभव कोशिश कर रहे हैं और बिजली आपूर्ति पर करीबी नजर बनाए हुए हैं, जिससे कि बिजली की उपलब्धता सुनिश्चित की जा सके। चीन के मौजूदा बिजली संकट के लंबा खिंचने की वजह से दुनिया भर की फैक्ट्रियों में काम प्रभावित हो सकता है। इससे ग्लोबल इकोनॉमी के संकट में आने और रोजगार व अर्थव्यवस्था पर काफी असर पड़ने की आशंका है। चीन में बिजली संकट मैन्युफैक्चरर्स की बढ़ती मांग के बीच कोयला सप्लाई में बाधा के कारण पैदा हुआ है। चीन में कुछ बंदरगाह लंबे समय से बंद थे। ऐसे में पावर प्लांट की मांग के हिसाब से कोयले की सप्लाई नहीं हो पाई। ये आपूर्ति अब भी बाधित है। साल के अंत के त्योहारी सीजन के हिसाब से इस समय दुनिया भर की फैक्ट्रियों में तेजी से काम चल रहा है और चीन के इस संकट की वजह से उनका काम प्रभावित हो सकता है। पिछले कुछ समय में कच्चे माल के भाव बढ़ने और कोरोना संक्रमण जैसे संकट की वजह से भारत समेत दुनिया भर की कंपनियां पहले ही परेशानी से जूझ रही हैं। चीन का मौजूदा बिजली संकट उनकी समस्या और बढ़ा सकता है। चीन के उद्यमियों ने सरकार को चेतावनी दी है कि अगर बिजली संकट से जल्द निजात नहीं मिली तो चीन के इकोनॉमिक पावर हाउस माने जाने वाले तीन बड़े प्रांत में आर्थिक गतिविधियां प्रभावित हो सकती हैं। चीन में अगर बिजली संकट जल्द दूर नहीं हुआ तो दुनिया भर में क्रिसमस और नए साल के मौके पर स्मार्टफोन, टीवी और दूसरे गैजेट्स खरीदने का इंतजार कर रहे लोगों की उम्मीदों पर पानी फिर सकता है। एप्पल और टेस्ला जैसी कंपनियों के अलग-अलग सप्लायर को भी बिजली संकट की वजह से काम रोकना पड़ा है। चीन की फैक्ट्री के लिए मौजूदा समय सबसे व्यस्त दिनों में एक माना जाता है, लेकिन बिजली संकट के कारण इन दिनों लोग खाली बैठे हैं और फैक्ट्री में ताला लग रहा है। चीन का ये आर्थिक नुकसान दुनिया भर के बाजार पर असर डाल सकता है।